हेलो एवरीवन, ये क्लास नंबर सेवन है आपकी और इसको हम कवर कर रहे हैं। ये बीएड का कंटेंट है, BEd club BEd first year childhood and growing up book का नाम है, लक्ष्मी पब्लिकेशन और डॉक्टर एस सी ओबेरॉय इसके राइटर हैं। So in this video I am gonna to discuss with you emotional development during adolescence. कि संवेगों का विकास, किशोर अवस्था में संवेगों का विकास इसको हिंदी में बोलेंगे। और इससे पहले की वीडियो में हमने इमोशंस क्या होते हैं, संवेग क्या होते हैं, संवेगों की विशेषताएँ क्या होती हैं, टाइप्स ऑफ इमोशंस क्या हैं और कौन-कौन से इमोशंस अफेक्ट करते हैं, ये सब हमने डिस्कस कर लिया था। अगर आपने वो वीडियो कंप्लीट नहीं किया है तो आप उसे कवर कर सकते हैं। अब बात आती है, अब कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको डाउट रहता है कि ये टॉपिक कहाँ कहाँ आएगा। अपना सिलेबस देखो, जहाँ भी ये टॉपिक मेंशन है Emotional Development मतलब कि संवेगात्मक विकास, हर एक जगह यही होता है। अब ऐसा तो है नहीं कि ctet वालों का संवेगात्मक विकास अलग होगा, जेबीटी वालों का अलग होगा, बीएड वालों का अलग होगा और टीचिंग जो एग्ज़ाम्स होते हैं जहाँ से आपको नौकरी मिलनी मिलनी है वहाँ का Emotional Development एक ही अलग होगा। ऐसा नहीं होता है, एक ही चीज़ है। जैसे मैथ्स में टू प्लस टू फोर ही होगा, चाहे आप किसी भी लेवल पे पूरी इंडिया में ट्राई करिए ना, पूरी इंडिया में, वर्ल्ड में, तो उसी तरीके से। तो ये मत पूछा कीजिए कि मैम ये कहाँ कहाँ यूज़ होगा। अपना सिलेबस देखो, अगर टॉपिक आपके सिलेबस में है तो डेफिनेटली ये क्लास आपके काम की है। ओके, एडोलेसेंस की जो एज है वो होती है, इसको हिंदी में किशोरावस्था बोलते हैं। इसकी एज होती है ग्यारह से अट्ठारह साल, जो कि आपको पता होना चाहिए और होगा भी। स्टैनले हॉल हैं, वो बोलते हैं कि जो एडोलेसेंस है वो स्ट्रॉम और स्ट्रेस की एज है। किसकी है? तूफानों की एज है, आंधी और तूफानों की एज है, तनाव और तूफान की एज है। और ये क्वेश्चन एग्जैक्ट पूछा गया था ctet में, ठीक है, कि ये जो लाइंस हैं ये किसकी हैं, तो स्टैनले हॉल की है। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ों की बात की गई है एडोलेसेंस में, मतलब कि किशोर अवस्था में। वेरियस कॉजेज फॉर इमोशंस, बहुत सारे रीज़न होते हैं इमोशंस के कि जो टीनेज हैं, जो यंग एज पे बच्चे होते हैं, उनमें बहुत सारा गुस्सा होता है, ठीक है, कभी इंस्टीट्यूशन की वजह से, कभी रेलवे टाइम टेबल की वजह से, वो छोटी छोटी बात पे स्कूल का टाइम टेबल हो गया, तो उसके रीजंस अलग अलग होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है अनस्टेबल इमोशन। अनस्टेबल इमोशन होता है मतलब कि असंतुलित संवेग। हिंदी में क्या बोलेंगे? असंतुलित संवेग। मेरी क्लास में इंग्लिश और हिंदी वाले दोनों अपने आप को डिस्कम्फर्ट फील ना करें। इंग्लिश में कंटेंट लिखा हुआ है और हिंदी में एक एक चीज़ मैं आपको समझा रही हूँ। During the age emotions are unstable. कभी इंसान खुश रहता है, कभी अचानक से नाराज़ हो जाता है, दुखी हो जाता है, परेशान हो जाता है। Mentally they are not a peace. कभी शांति में नहीं रहता, ठीक है, कभी उसको प्यार चाहिए, कभी वो अकेला रहना चाहता है, कभी खुश है, कभी सैड है, कभी हैप्पी है, कभी सैड है, कभी आइसोलेटेड है, कभी लव है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इस स्टेज पे होती हैं। इनफैक्ट सबसे ज़्यादा जो सुसाइडल केस होते हैं, जो आत्महत्या के केस होते हैं, वो भी इसी एज पे होते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है फोर्थ, स्ट्रेंथ ऑफ इमोशंस, कि मतलब कि इमोशंस, संवेगों, स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है, मजबूती। तो emotion during the age of full of strength, सबसे ज़्यादा इमोशंस होते हैं टीनेज में, मतलब कि एडोलेसेंस में। यहाँ पे सेक्सुअली होना, फिजिकली टर्म लिया जाता है, लव समथिंग, किसी से प्यार करना, सेक्सुअल होना या फिजिकल चेंजेस की वजह से शारीरिक परिवर्तन होना, ये पॉइंट्स इसके अंदर आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है अनकंट्रोल्ड इमोशन, मतलब कि कंट्रोल्ड होता है जिसको कंट्रोल किया जा सकता है, है ना, और अनकंट्रोल्ड मतलब जिसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता है, ऐसे संवेग। ऐसे कौन-कौन से होते हैं, जैसे कभी-कभी जो बच्चे हैं जो एडोलेसेंस पे होते हैं वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते, है ना। अब शॉर्ट में बताऊँ तो किसी को किसी को प्रपोज़ करना है, अब जानता है कि वो चीज़ गलत है, है ना। कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं teacher को ही जाके कर देते हैं ना, तो वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते। मैं आपको सिर्फ समझाना चाहती हूँ, ठीक है, मेरी वीडियो का जो मोटिव है। फिफ्थ पॉइंट है डेवलपमेंट ऑफ सेक्सुअल फीलिंग। आपको पता है एडोलेसेंस के टाइम पे जो बॉयज़ हैं और जो गर्ल्स हैं, दोनों में सेक्स हार्मोन्स रिलीज़ होने शुरू हो जाते हैं और गर्ल्स में मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट हो जाती है और बहुत सारे फिजिकल चेंजेस आते हैं, same as in boys also. उनके भी दाढ़ी आ जाती है, आवाज़ जो है वो भारी हो जाती है, तो और जो ग्लैंड्स होते हैं, जो सेक्सुअल ग्लैंड्स होते हैं, वो भी एक्टिव हो जाते हैं। तो इस वजह से जो गर्ल्स हैं वो मेल्स में, मतलब कि बॉयज़ में इंटरेस्ट लेती हैं और जो बॉयज़ हैं वो गर्ल्स में इंटरेस्ट लेते हैं। किसी का थोड़ा ज़्यादा होता है, किसी का बहुत कम होता है, बट होता ज़रूर है, क्योंकि ये एक बॉडी की चीज़ है, ये एक you know शरीर की चीज़ है जो सबका एक ही तरीके से डेवलप होगा। तो ये भी इसका एक you know reason है। अब बात करते हैं सिक्स्थ, शेयरिंग ऑफ इमोशंस, मतलब कि संवेगों को बांटना। जब हम परेशान होते हैं या हम दुखी होते हैं या हम बहुत खुश होते हैं तो आपको याद होगा तो हम लोग भी अपने इमोशंस को शेयर करते थे। किसके साथ? पेरेंट्स के साथ? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि फिर वहाँ से प्यार बरसता था, वो झाड़ू चप्पल थप्पड़ वाला, है ना। तो हम अपने इमोशंस को किससे शेयर करते थे? अपने दोस्तों के साथ। During this age children share their emotions, they do not like their conflict, और वो कोऑपरेटिव होते हैं, सिंपैथेटिक होते हैं एक दूसरे के लिए। हम भी अपने दोस्तों की परेशानियों को सुनते और चाहे सोल्यूशन ना दे पाते ज़रूर, लेकिन उसको सलाह देने की ज़रूरत, कोशिश ज़रूर करते थे। सेवेंथ पॉइंट है डेवलपमेंट ऑफ वेरियस इमोशंस, मतलब कि बहुत सारे जो संवेग हैं उनका विकास होना। जैसे कि इस टाइम पे फियरफुल, है ना, instead of fearful they are some worried, कि वो डरे हुए नहीं रहते थे लेकिन कुछ चिंताएं रहती थी। They have feelings for happiness, उनके पास फीलिंग्स होती थी खुश होने की। Any time they get hyper, adolescence में बच्चे बहुत जल्दी हाइपर हो जाते हैं, बहुत जल्दी गुस्से में आ जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है they do not like dictatorship, अब जैसे पेरेंट्स भी बोलते हैं तो हमको बुरा लगता था कि अब ये डिसाइड करेंगे हमको क्या पहनना है, ये डिसाइड करेंगे हम शादी में क्या पहने, ये डिसाइड करेंगे हम कहाँ घूमने जाएँ। तो मतलब डिक्टेटरशिप बच्चे पसंद नहीं करते at the age of adolescence. Next point है it would be extreme and vice versa. Love, ये भी इसका वाइस वर्सा एक एग्जाम्पल है। कभी कभी इमोशंस इतने ज़्यादा, नेगेटिव इमोशंस इतने हैवी हो जाते हैं तो स्टूडेंट कमिट सुसाइड, ये आपको पता होगा। They are very conscious and about self respect. इस स्टेज पे बच्चे सेल्फ रिस्पेक्ट को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं। और डे ड्रीमिंग, डे ड्रीमिंग इस एज पे जो बच्चे हैं, जो एडोलेसेंस पे बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं, they are day dreaming, वो दिन में सपने देखते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बन सकता है ctet के लिए कि डे ड्रीमिंग किस एज पे होती है, तो एडोलेसेंस पे होती है। दिवा सपना देखना, इसको एग्जैक्ट हिंदी में बोला जाता है। हीरो वर्शिप, हीरो वर्शिप आ जाती है। किसी भी एक इंसान को अपना हीरो मान लेते हैं, चाहे वो किसी भी रिलीजियस फील्ड से हो, एजुकेशन फील्ड से हो, पॉलिटिकल फील्ड से हो, किसी न किसी फील्ड से, किसी न किसी इंसान से वो अट्रैक्ट हो जाते हैं। Patriotism, this is an age one. Patriotism मतलब देशभक्ति की भावना जो है वो सबसे ज़्यादा होती है किस एज पे, एडोलेसेंस की एज पे। इंटरेस्ट होता है ग्रुप एक्टिविटीज़ में, मतलब कि ग्रुप एक्टिविटीज़ को क्या बोलेंगे, सहगामी जो क्रियाएं होती हैं बच्चों की, उसमें इनका जो इंटरेस्ट है वो ज़्यादा होता है in this age. Not interested in criticism, criticism में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं लेते। तो ये इसके पॉइंट्स थे जो हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब बात आती है कि teacher का क्या रोल है। ये तो हम पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, बट आप जितने भी स्टूडेंट्स या दोस्त मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं वो सब teacher बनने वाले हैं, है ना। तो अब आपका क्या रोल है Emotional Development में? Number one, teacher parents cooperation, कि बच्चे का और माता-पिता का सह संबंध होना चाहिए, आपस में दोनों कंफर्टेबल होना चाहिए एक दूसरे से बात करने में। और बात किससे रिलेटेड करनी है, अपने घर परिवार की बात नहीं करनी है वहाँ पे, है ना, ना बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की करनी है, बात करनी है बच्चे के डेवलपमेंट की, कि उसका Emotional Development किस तरीके से चल रहा है, फिजिकल डेवलपमेंट किस तरीके से चल रहा है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट किस तरीके से चल रहा है। Usually seen that the parents and family contribute a lot in emotion. Teacher can cooperate with the parents for the same. Teacher can tell the parent about the interest, dislike और behavior of child. Teacher को चाहिए कि बच्चे की पसंद और नापसंद के बारे में पेरेंट्स को बताए। नेक्स्ट पॉइंट है अपॉर्चुनिटीज़, अवसर देना बच्चों को अपने इमोशन एक्सप्रेस करने के लिए।
अब बच्चा जो है वो डांस में बहुत अच्छा है, लेकिन उसको मौका ही नहीं मिल रहा डांस करने का, उसको you know dance competition में सेलेक्ट ही नहीं किया गया है, तो मतलब उसको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली है, ठीक है। तो इसलिए उसको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना एज अ teacher आपको अपने बच्चों का टैलेंट देखना है, उनका कौन सी चीज़ में टैलेंट है, कौन से इमोशंस को आप डेवलप करना चाहते हैं, तो उस तरीके से आपको काम करना है। टीचर्स एंड आइडियल्स, कि मतलब कि जो शिक्षक होता है वो आइडियल होता है। Teacher should present a controlled behaviour in front of student. एक teacher को हमेशा कंट्रोल्ड बिहेवियर प्रेजेंट करना चाहिए अपने बच्चों के सामने। अब देखिए, जो teacher पढ़ाता है, सपोज मैं पढ़ाती हूँ तो मेरी अपनी पर्सनल लाइफ भी है, मेरी अपनी फैमिली लाइफ भी है, मेरी दोस्तों के साथ मैं कुछ अलग तरीके से रहती हूँ, है ना, अपने पेरेंट्स के साथ अलग तरीके से रहती हूँ, अपने छोटे बहन भाइयों के साथ उनकी तरह रहती हूँ, और स्टूडेंट के साथ कैसे रहूँगी, एज अ teacher, क्योंकि teacher एक फ्रेंड होता है, फिलोसोफर होता है और गाइड होता है। सिर्फ फ्रेंड बन के नहीं रहना है, अपने और स्टूडेंट के बीच में एक लाइन भी रखनी है और स्टूडेंट को इतना कंफर्ट फील कराना है कि वो आपसे अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर कर सके। Teacher and affection, अब बच्चे का अफेक्शन से बहुत रिलेशन, teacher का अफेक्शन मतलब कि अफेक्शन होता है प्यार करना। Students have self respect, they will study well if the teacher express his affection for them. अगर एक teacher अपने बच्चों से प्यार करता है तो डेफिनेटली उसके सब्जेक्ट का काम बच्चे करते हैं, उसके सब्जेक्ट में इंटरेस्ट लेते हैं। अब कोई teacher है जो सिर्फ चिल्लाता है, सिर्फ मारता है, सिर्फ अब्यूज़ करता है, है ना, पनिशमेंट देता है, तो उससे बच्चे जो हैं वो उस teacher से ही नहीं भागते, उस सब्जेक्ट से भी भागना शुरू कर देते हैं। अपने इमोशंस को नहीं एक्सप्रेस कर सकते, जैसे कि अब उसको डर लग रहा है, उसको क्वेश्चन नहीं समझ में आया, लेकिन वो पूछ नहीं पा रहा है बच्चा दोबारा, क्यों? क्योंकि उसको डर है कि teacher उसको डांटेगा। तो इसीलिए एक teacher को हमेशा अफेक्शनेट होना चाहिए। आपने अपने जे बी टी b.ed में पढ़ा भी होगा, टीचर्स ने बताया भी होगा कि teacher जो है वो बच्चे के लिए सब कुछ होता है। आपको अपने स्टूडेंट के लिए सब कुछ होना है, तो मतलब कि उसकी फीलिंग्स की भी कदर करनी है, उसको पढ़ाना भी है, उसको समझाना भी है, क्योंकि आप उसके लिए आइडियल हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस है इमोशंस एंड लर्निंग। लर्निंग का इमोशन से बहुत you know गहरा रिश्ता बोलते हैं ना, ये रिश्ता क्या कहलाता है, तो इसी तरीके से इमोशंस जो हैं वो लर्निंग से बहुत ज़्यादा रिलेट करते हैं। जिसके इमोशन जितने ही स्ट्रांग होंगे, अब इमोशन का मतलब ये नहीं होता Emotional Development का होना कि अब you know दर्द हो रहा है रो नहीं रहे, तकलीफ़ है रो नहीं रहे, है ना, या फिर खुश हैं तो खुशी नहीं दिखा रहे हैं। इमोशनल का मतलब है जहाँ दुखी होने वाली चीज़ है वहाँ पे आपको दुख हो रहा है, जहाँ पे आपको अच्छा लगना चाहिए कोई अच्छी चीज़ हुई है वहाँ पे आपको खुशी हो रही है, आपको बात करने का तरीका पता है, तो इसका मतलब क्या है, ये इमोशनली डेवलप्ड हैं आप, मतलब संवेगात्मक विकास जो है वो आपका हो चुका है अच्छे तरीके से।
नेक्स्ट पॉइंट है teachers and health and physical development. Usually the emotional development of student is closely related to health and physical development. बच्चे का जो संवेगात्मक विकास होता है वो शरीर और विकास से संबंधित होता है। जो teacher है वो अपने बच्चों को गाइड करती है, सलाह देती है, उनको कॉपरेट करती है। इसीलिए एक teacher को हमेशा पेरेंट्स के साथ और पेरेंट्स को teacher के साथ कोऑपरेटिव बिहेवियर रखना चाहिए। तो ये पॉइंट्स थे जिसमें हमने कवर किया Emotional Development during Adolescence। और नेक्स्ट टॉपिक क्या डिस्कस किया हमने, role of teacher in emotional development. बहुत आसान सा है, मुझे लगता है एक बार वीडियो देखेंगे बहुत रहेगा आपके लिए, पर हाँ नोट्स बना लीजिए। और अगर आप ctet या, या टीचिंग एग्ज़ाम वाले स्टूडेंट हैं तो इसको दो बार सुन लेंगे, वो भी काफ़ी होगा आपके लिए। Thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।